हे गाइस, देखो इस वीडियो में कुछ ऐसे स्टॉक के ऊपर डिस्कस करेंगे जो राकेश झुनझुनवाला के पोर्टफोलियो में तो थे, लेकिन अब वो धीरे धीरे माल बेच रहे हैं। अभी देखो राकेश झुनझुनवाला ने अगर एक कंपनी में बेचा तो बात की बात है, दो में बेचा तो भी ठीक है भाई, तीन में मतलब अगर अच्छे अच्छे स्टॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा पाँच छः कंपनियों में एक ही बार माल बेचा जा रहा है, मतलब कुछ तो गड़बड़ है, दया से पूछना पड़ेगा। क्योंकि राकेश झुनझुनवाला एक मास्टर इन्वेस्टर है, इनको सब मतलब बहुत अच्छी खासी नॉलेज भी है भाई। अब इतना नॉलेज तो हमें नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि हमें सीखना चाहिए। और ऊपर से मैं आपको बता दूँ कि भाई Tata मोटर जैसे स्टॉक को राकेश झुनझुनवाला बेच के हटा रहे हैं। ज़्यादातर लोग ने Tata मोटर जैसे कंपनियों में भी पैसा लगा रखा है यहाँ पर, और ऐसे स्टॉक को बेचकर राकेश झुनझुनवाला इससे छोटी छोटी कंपनी खरीद रहे हैं, वो भी मैं आपको बता दूंगा इसी वीडियो में जल्दी जल्दी। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ इस वीडियो में, एक छोटा नॉलेज जो कहीं पर आपको नहीं मिलेगा ना, पूरे इंटरनेट में आपको कहीं नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। और कोई इसके ऊपर मतलब नॉलेज दे भी नहीं सकता जो इंटरनेट में। रीज़न मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि ये थोड़े गलत तरीके से होता है। और क्या होता है मैं आपको बता दूँ कि ये जो बड़े बड़े प्लेयर है ना, जैसे जैसे राकेश झुनझुनवाला जैसे बड़े बड़े प्लेयर हो जाते हैं ना Market में, तो इनका ना एक रेपुटेशन हो जाता है, मतलब इनका एक गुडविल हो जाता है, गुडविल। अब राकेश झुनझुनवाला ने मान लेते हैं अगर कोई किसी छोटे कंपनी को खरीद लिया जिसका Market कैप मान लेते हैं टेन थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड या फिर मान लेते हैं फिफ्टी थाउजेंड के आजू बाजू है, तो राकेश झुनझुनवाला ने खरीद लिया। अब दुनिया देखेगी, बिल्कुल देखेगी, भाई राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा, मैं भी खरीदूंगा, मैं भी खरीदूंगा, मैं भी खरीदूंगा। अब देखिए अक्षय कुमार किसी चीज़ का ऐड लाते हैं, एडवर्टाइज करते हैं, तो क्या लोग खरीदते हैं उस प्रोडक्ट को? नहीं खरीदते हैं भाई, जी जान से खरीदते हैं। अगर नहीं होगा तो अक्षय कुमार बार बार एडवर्टाइज क्यों करेंगे, इतना पैसा कौन देगा फिर फालतू में एडवर्टाइज करने का, मतलब बहुत ज़्यादा उससे लोग खरीदते भी हैं। मतलब राकेश झुनझुनवाला किसी स्टॉक को खरीदते हैं और ये जब पब्लिक को पता चलती है तो पब्लिक भी बहुत ज़्यादा पब्लिक खरीदती है, ज़्यादातर जो उनके एज के हैं वो भी खरीदते हैं, खरीदते हैं, पक्का खरीदते हैं, बहुत सारे लोग खरीदते हैं। अब इससे होता क्या है, राकेश झुनझुनवाला के डीमेट अकाउंट में तो है वो स्टॉक, लेकिन क्या वो राकेश झुनझुनवाला से बिलोंग करता है, क्या वो एक्चुअल में राकेश झुनझुनवाला का है? मान लेते हैं मेरे घर के पास में किसी ने बीएमडब्ल्यू लगा दिया, क्या वो मेरा हो गया? मान लेते हैं मेरे घर के अंदर, मान लेते हैं कोई बालकोनी है, जगह है घर के अंदर रखने के लिए, पार्किंग है, किसी ने मेरे घर के अंदर पार्किंग रख दिया, किसी ने मेरे दोस्त फोटो ले लिया और लेने के बाद वायरल कर दिया, तो क्या वो मेरा हो जाएगा बीएमडब्ल्यू? चाहे जो भी हो, मेरा हो जाएगा? नहीं होगा। अब देखिए स्टॉक Market में क्या चोरी होती है, ये देखो, ये बड़े बड़े इन्वेस्टर है, केवल राकेश झुनझुनवाला का नाम नहीं लेंगे, बड़े बड़े इन्वेस्टर हैं, ठीक है, ये बड़े बड़े इन्वेस्टर हैं। अब ये दो चार दो चार दो चार, ये छोटी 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 कंपनियां, अब ये जाके इनको बोलेंगे राकेश झुनझुनवाला या बड़े बड़े लोगों को बोलेंगे कि भाई देखिए ये मेरी छोटी सी कंपनी है, ये मेरी पिद्दी सी कंपनी, काम कीजिए आप मेरा कुछ स्टेक खरीद लीजिए यहाँ पर। अब राकेश झुनझुनवाला जैसे बड़े प्लेयर बोलेंगे क्यों भाई हम क्यों खरीदें, तो कुछ ना कुछ पैसा पैसा वैसा का बात किया जाएगा, तो उनको बोला जाएगा। तो एक बार और बताता हूँ, ये बड़े इन्वेस्टर हैं, ये छोटे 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 कंपनी है, छोटे छोटे। अब ये इनको बोलेंगे कि भाई आप मेरा स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में खरीद लीजिए। अब ये डील करेंगे कि देखिए मैं आपको कैश पेमेंट कर रहा हूँ, ये मैं आपको पैसा जो है किसी तरीके से साइड से दे रहा हूँ, आप मेरा कंपनी जो है केवल अपने डीमेट अकाउंट में शो कीजिए करके। अब ठीक है, उससे क्या हुआ कि इनको तो पैसा मिल गया, जिनका जो पैसा था उनको तो भाई हाथ में मिल गया पैसा। अब इनका जो डीमेट अकाउंट में चाहे लॉस हो चाहे कंपनी डूब जाए, इससे कोई इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि पूरा पैसा तो उनको हाथ में मिल चुका। अब बोलती है कि भाई, अब पूछते हैं कि भाई ये जो पैसा मेरे अकाउंट में डूब रहा है इसका रिस्पॉन्सिबल कौन होगा, तो बोलेगा मैं हूँ ना। वो मान लीजिए कि मेरा पैसा बस आपके अकाउंट में पड़ा हुआ, वो डूब जाए कोई मतलब नहीं, क्योंकि मेरी ही कंपनी करके ऐसा होता।
और फिर जब जरूरत पड़ने, उससे क्या होता है कि जब बहुत ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ जाता है, वॉल्यूम बढ़ जाता है स्टॉक Market में, ये क्या होता है, वॉल्यूम बढ़ाने के लिए होता है। वॉल्यूम बढ़ा के नीचे माल खरीद लेते हैं और ऊपर जाके बेच देते हैं, तो छोटे निवेशक फंस जाते हैं। अब ये ऐसे हो गया करके, अब देखो मान लेते हैं राकेश झुनझुनवाला इतना बड़े इन्वेस्टर हैं भाई, हज़ार दो हज़ार करोड़ की कंपनी को तो यूँ हिला देंगे, चुटकियों में हिला देंगे आराम से, मतलब हिला खा जाएंगे पूरी कंपनी को। तो ऐसे होता। अब इससे क्या होता है कि ये जो छोटे छोटे प्रमोटर थे ना, इनको तो फायदा हो जाएगा और इनसे थोड़ा बहुत इनको भी फायदा हो जाएगा। तो ये राकेश झुनझुनवाला नहीं करते हैं यह काम, मैं बस आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, ये इस वजह से एग्जांपल दे रहा हूँ कि जो डोमेस्टिक वाले या फॉरेन वाले ऐसे अगर कोई माल खरीदते हैं तो उन पर बिल्कुल भरोसा मत कीजिएगा, एक्सेप्ट प्रमोटर। प्रमोटर्स को कोई पैसा नहीं दे सकता, कोई चीट नहीं कर सकता। इसलिए राकेश झुनझुनवाला भी ने बहुत सारे स्टॉक बेचे हैं, तो जरूरी नहीं कि आपको बेचना है, और जब राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा है तो जरूरी नहीं कि आपको खरीदना है। दो नंबर काम भी होता है, ये मैंने आपको समझाया, ये नॉलेज बहुत कम देखने को मिलेगा। तो इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस यहाँ पर देख लीजिए, मतलब ये कंपनी देख लीजिए कहाँ से कहाँ गिरा हुआ, पंद्रह सौ रुपये का शेयर आपको केवल एक सौ चौबीस रुपये में मिल रहा है। अब राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा है तो बहुत सारे लोग खरीद लेंगे, वो सोचेंगे भाई उन्होंने खरीदा मैं भी खरीदूंगा, बेचारे फंस जाते हैं यहाँ पर। और उसके साथ साथ यहाँ पर देख लेते हैं डीबी रियलिटी की बात कर लेते हैं, तो इनको भी राकेश झुनझुनवाला धीरे धीरे बेचा। अब देख लीजिए ये भी कहाँ से कहाँ, मतलब चार सौ पाँच सौ रुपये का शेयर है, आज देख लीजिए फिफ्टी सेवन रुपीज़ में मिल रहा है। तो राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा, इस वजह से खरीद लेंगे तो फंस जाओगे ना, ये गलत है। एनसीसी जैसे स्टॉक्स में प्रमोटर्स खरीद रहे हैं, कौन खरीद रहा है, प्रमोटर्स खरीद रहा है, लेकिन राकेश झुनझुनवाला बेच रहे हैं यहाँ पर, ये देख लीजिए। तो ये होता है, कुछ कुछ होता है, देख लीजिए। लंबे समय की बातचीत कर लेते हैं तो अपने अप एंड डाउन, ये देखिए कितने सालों से 2003 से ये स्टॉक इसी के बाजू बाजू चल रहा है, तो इसमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना कुछ सही नहीं लगता। इसमें भी राकेश झुनझुनवाला ने बेचा है। नज़ारा टेक्नोलॉजी, मैं आपको बोलूँगा इतनी छोटी कंपनी है जो कि 4000 करोड़ की कंपनी है, और इसमें भी राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा था, अब माल बेच रहे धीरे धीरे, क्योंकि ये स्टॉक भी अभी देखेगा तो राकेश झुनझुनवाला ने इसके आजू बाजू खरीदा था, लेकिन बेच चाहते तो इधर भी बेच सकते थे, लेकिन कहाँ बेच रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि उनका काम हो गया होगा, उनका नहीं, मतलब राकेश झुनझुनवाला नहीं करते, बहुत सारे लोग हैं। Tata मोटर भी राकेश झुनझुनवाला यहाँ पर बेच रहे हैं, देख लीजिए Tata मोटर जैसे स्टॉक भी। ये रहा राकेश झुनझुनवाला का पोर्टफोलियो, यहाँ पर देखिएगा तो ये देखिए इतने सारे मतलब राकेश झुनझुनवाला ने बेचे हैं, क्या क्या बेचा है उन्होंने ये देख लीजिए, क्या क्या बेचा है, और धीरे धीरे वो डिक्रीज़ कर रहे हैं, बेच बेच के मतलब माल हटा रहे हैं वहाँ पर। कौन से कौन से कंपनी है यहाँ पर देख लीजिए, बताया जा रहा है नज़ारा टेक्नोलॉजी है, Tata मोटर है देख लीजिए, और फिर उसके बाद यहाँ पर देख सकते इंडिया बुल हाउसिंग देखने को मिल जाएगा, ये ऑटो लाइन इंडस्ट्री है, उसके साथ साथ देख सकते हो डीबी रियलिटी है, और उसके साथ ये लास्ट वाला एनसीसी है। ये सभी बेच रहे हैं राकेश झुनझुनवाला, देख लीजिए सभी धीरे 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 करके बेच रहे हैं, धीरे धीरे खरीद नहीं रहे। खरीद कौन सा स्टॉक रहा है तो यहाँ देख, देख सकते हो स्कोट्स खरीद रहे हैं यहाँ पर, केवल एक ही राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा, वो भी स्कोट्स खरीदा। और स्कोट्स ट्रैक्टर बनाने वाली कंपनी है, ट्रैक्टर बनाने में लगभग इंडिया में मतलब बहुत अच्छी कंपनी है, और प्रमोटर्स ने भी काफ़ी बड़ी हिस्सेदारी खरीदी है। कंपनी का रिजल्ट बहुत अच्छा परफॉर्म करने का उम्मीद है, और हर बजट में कंपनी के लिए कुछ ना कुछ अच्छा अनाउंसमेंट होता है, और कंपनी का वैल्यूएशन भी अच्छा है। तो इस हिसाब से यहाँ पर राकेश झुनझुनवाला ने माल खरीदा है। हालांकि ये कंपनी मुझे भी पसंद है, लेकिन मैं आपको खरीदने नहीं बोला हूँ। तो ये है राकेश झुनझुनवाला का पोर्टफोलियो, देख लीजिए बेचा गया है। हालांकि Tata मोटर जैसे स्टॉक्स को भी बेच रहे हैं।
जुबिलेंट फार्मोवो, यहाँ पर भी राकेश झुनझुनवाला ने पैसा लगा रखा, लेकिन ये स्टॉक भी बहुत बुरी तरीके से पूटा पीटा हुआ। करूर वैश्य बैंक देखो आज तक भी, मन इंफ्रा भी छोटा स्टॉक है, ओरिएंट सीमेंट भी देख लीजिए, प्रोजन इंटू प्रॉपर्टीज भी छोटे स्टॉक है, रैलीज इंडिया ओके ओके है, Tata कम्युनिकेशन भी टाटा यहाँ देख लेते हैं। तो ये सारे स्टॉक इन्होंने खरीद रखे हैं, तो ये देख सकते हो वाटेक, तो ये ये सारे स्टॉक जो है मतलब कुछ अच्छे खासे प्रॉफिट में नहीं है। तो मैं यही बोल रहा हूँ कि कभी हमें मतलब कॉपी नहीं करना चाहिए। राकेश झुनझुनवाला का सबसे बड़ा पैसा इस कंपनी में भी लगा था, जो टेन थाउजेंड करोड़ से फाइव थाउजेंड करोड़ पे आ चुका था, तो इनको भी यहाँ पर काफ़ी बड़ा नुकसान हुआ था, देख लीजिए। तो ये है उनके पोर्टफोलियो में कुछ ऐसे स्टॉक जहाँ से वो प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। रेड कलर में आपको जो दिख रहा है, धीरे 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 बेचते हैं ये लोग, एक ही बार नहीं बेचते हैं। तो ये वो कंपनी है जहाँ पर राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा, हालांकि पुरानी होल्डिंग्स भी है इनमें, और लंबे समय में ये स्टॉक अच्छा ही रिटर्न दिया है, कई बार गिर चुका है, एक बार, दो बार, तीन बार, कई बार गिर चुका है, लेकिन इसको मैं आपको बोलूँगा खरीद सकते हैं, इस वजह से नहीं क्योंकि राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा है, कंपनी अच्छी है इस वजह से। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो। डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।